नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। हमारे सामने दो क्वेश्चन जो हैं वो बार-बार आते हैं कि main Exam अब की बार कब शुरू होंगे, क्योंकि कोरोना के समय में एग्ज़ाम है काफ़ी लेट हुए और उनका रिजल्ट भी काफ़ी लेट आया है। तो अब की बार main Exam शुरू होने की संभावनाएँ क्या हैं, यूनिवर्सिटी से यहाँ पे आपको एक अपडेट दी जा रही है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। और एग्ज़ाम फॉर्म कब से शुरू होंगे, ये दो ही पॉइंट हमारे पास इस वक्त इम्पोर्टेंट है जिनका आंसर हर कोई जानना चाहता है। तो जैसा कि हमें इनपुट मिली है, आपको पूरी डिटेल से भी बताएंगे। मुख्य परीक्षा 2023 जो है वो मार्च अप्रैल में होने की संभावनाएं बताई जा रही हैं। यूनिवर्सिटी इसको लेकर तैयारियां कर रही हैं कि एग्ज़ाम है वो मार्च अप्रैल में शुरू करवा दिए जाएं ताकि परीक्षा परिणाम जारी करने में देरी ना हो और आगे नया सेशन है वो भी लेट ना हो। और एग्ज़ाम फॉर्म की बात है, एग्ज़ाम फॉर्म के लिए ये कहा गया था यूनिवर्सिटी की तरफ से कि जब हम सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम का रिजल्ट जारी कर देंगे उसके बाद प्रोसेस शुरू होगी एग्ज़ाम फॉर्म भरवाने की। और वो जो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम्स हैं उनका जो रिजल्ट है वो जारी हो गया है। तो अब यूनिवर्सिटी ने कहा है कि इसकी तैयारियां चल रही हैं और जल्द ही एग्ज़ाम फॉर्म है ओपन कर दिए जाएंगे। तो जहां तक मुझे लगता है 25 तारीख तक, 25 दिसंबर तक एग्ज़ाम फॉर्म है वो शुरू होने की संभावनाएं नज़र आती हैं। हो सकता है एक दो दिन ऊपर नीचे भी हो जाए, लेकिन 25 के आसपास एग्ज़ाम फॉर्म जो है वो आपके ओपन हो जाएंगे। और मुख्य परीक्षा 2023 से पहले जो प्रैक्टिकल होंगे, तो प्रैक्टिकल अगर पूरी यहाँ पे एक बैठक होगी, उस बैठक के अंदर ही निर्णय लिया जाएगा कि मार्च अप्रैल में कब से एग्ज़ाम फॉर्म जो है वो टाइम टेबल उनका जारी करना चाहिए। तो उससे पहले ये डिसाइड होगा कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होंगे। तो अगर अभी तक अपनी स्टडी को शुरू नहीं किया है तो आप अभी से शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि सिलेबस अब की बार पूरा आएगा, पढ़ने का मटेरियल आपके पास बहुत ज़्यादा है, टाइम आपके पास कम है। क्योंकि इस साल जो इस सत्र में कॉलेज है वो लगातार जुलाई से ही शुरू हैं, तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि सिलेबस है वो उसमें कटौती की जाए या ऐसा कुछ और किया जाए। तो सिलेबस है वो पुरानी की संभावनाएँ हैं, पेपर भी आपको पूरा अटैम्प्ट करना पड़ेगा। तो हमारे चैनल के ऊपर वीडियो लेक्चर्स भी उपलब्ध हैं, पीडीएफ नोट्स भी उपलब्ध हैं, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जो भी आपको प्रॉब्लम आए किसी टॉपिक में तो आप कमेंट कीजिएगा, आपको वो टॉपिक उपलब्ध कराने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आइए अब हम विस्तार से जानते हैं कि इसको लेकर क्या इनपुट्स हमारे सामने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, परीक्षाओं की तैयारियों में जुटा MGSU।
जल्द शुरू होंगी परीक्षा फॉर्म भरवाने की प्रक्रिया। ये तो अभी हमने आपको बताया कि जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो जल्द ही शुरू हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है वो ये है कि ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया लगभग पूरी होने के बाद अब महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय परीक्षाओं की तैयारी में जुट गया है। जल्द ही बैठक का आयोजन होगा। इसके बाद परीक्षा फार्म की तिथि जो है वो घोषित की जाएगी और जानकारी के अनुसार अगले सप्ताह तक परीक्षा फॉर्म भरवाने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है, यानी 25 के आसपास, और तैयारियां उसकी लगभग पूर्ण कर ली गई हैं। इसके बाद हम यहाँ देखें तो कि उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही परीक्षा फॉर्म भरवाने की प्रक्रिया का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और फॉर्म भरवाने की प्रक्रिया पूरी होने के बाद मार्च अप्रैल में विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षाएं शुरू हो सकती हैं, यानी कि संभावनाएं हैं मार्च अप्रैल में शुरू होने की, ताकि समय पर परीक्षा परिणाम जारी किया जा सके। क्योंकि अभी जो कोरोना के वजह से परीक्षा फार्म भरवाने में, एग्ज़ाम करवाने में और रिज़ल्ट जारी करने में काफ़ी जो शेड्यूल है वो उल्टा पुल्टा हो गया था। तो उस शेड्यूल को सुधारने के लिए टाइम पर एग्ज़ाम हो जाए, टाइम पर उनका रिज़ल्ट जारी हो जाए और आगे टाइम से ही नया सेशन है वो शुरू हो जाए, इसके लिए जो विश्वविद्यालय है वो प्रयासरत है। तो इसी प्रयास के फलस्वरूप मार्च अप्रैल में इन्होंने एक इनपुट दिया है कि मार्च अप्रैल में हम परीक्षाएं शुरू करवाएंगे, जिससे कि परीक्षाएं जो हैं वो आपको पता है लगभग एक डेढ़ महीना आराम से लग जाता है परीक्षाएं होने में, और उसके बाद डेढ़ दो महीने का टाइम होता है आपका रिजल्ट जारी होने में। तो इन सब के मध्य जल्द ही एग्ज़ाम हो जाएं और जल्द ही उनका रिजल्ट भी जारी हो जाए। विश्वविद्यालय की तरफ से मार्च अप्रैल में परीक्षाएं शुरू होने की संभावना है और इनसे पहले आपके प्रैक्टिकल एग्जाम भी होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो परीक्षा नियंत्रक हैं राजा राम चोयल, उन्होंने क्या कहा कि पूरक परीक्षाओं का परिणाम घोषित कर दिया गया है और परीक्षा फॉर्म भरवाने की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी। तो ये हमारे पास जो मेन इन्फॉर्मेशन थी वो है। तो और इसी प्रकार की जो भी अपडेट्स यूनिवर्सिटी से आती हैं सबसे पहले आप तक पूरी डिटेल से हम पहुंचाते हैं। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।